तो छात्रों आपका स्वागत है आज के इस वीडियो पर। और आज के इस वीडियो में यदि आप चाहते हैं कि भाई साहब हम गणित के पेपर में आपका यहाँ पे टॉपर्स बने, पचहत्तर में कम से कम आप सत्तर नंबर लेके आए, तो यहाँ पे सेट बी का पेपर और उसका कंप्लीट आपका 11 मार्च का असली क्वेश्चन पेपर आपका लेके आ चुका हूँ।
आज। आज? अभी। अभी? हाँ। ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं नहीं, ओके, ओके, ओके।
तड़प नहीं तड़प नहीं।
और छात्रों ये क्वेश्चन पेपर आपके यहाँ पे एग्जाम में रियल क्वेश्चन पेपर में डायरेक्टली आपको देखने को मिलेंगे, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आपका रियल क्वेश्चन पेपर है। डाउट मत करो, एक क्वेश्चन रट लो। देखिए कुछ यूट्यूब का वीडियो आप देखते हैं और बोलते हैं सर क्या आपका ये सही है, तो आप फेक पेपर पर मत पढ़ो, जो मैं दे रहा हूं अच्छे से पढ़ लीजिए, आप यहाँ पे टॉपर्स बनेंगे, हम गारंटी देते हैं। एक एक क्वेश्चन के आपको आंसर देखिए यहाँ पर मेरे पास लिखित आ चुका है आपका क्वेश्चन देखिए चौदह, ठीक है। इसके बाद आपके हर एक क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन ग्यारहवा और बारहवा तेरहवा हर एक क्वेश्चन का मेरे पास लिखित आंसर है। क्वेश्चन ग्यारह का आंसर, दस का आंसर, तो सभी के आंसर एक एक करके आपको यहाँ पे देंगे। देखिए यहाँ पे हर एक क्वेश्चन का मेरे पास आंसर है, सत्रहवा है, साथ में आपका यहाँ पे अठारहवा है। तो आप लास्ट तक बने रहो, हर एक क्वेश्चन को आपको बता दूंगा, साथ में आपको समझा दूंगा। और यदि आप कर लेते हैं सेट आपका कोई भी हो मैटर नहीं करता है, लेकिन आप अगर यहां से करते हैं तो डेफिनेटली आप सेवेंटी नंबर मिनिमम आप ला सकते हैं। देखिए अगर मैं बात करूं तो मैंने सारे ऑब्जेक्टिव के आंसर आपको दे दिया था और आज मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन कहां से क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे छह से, ठीक है। तो छह से आपके सभी के फटाफट आंसर दूंगा। ऑलरेडी मैंने नौ तक का आंसर दे दिया था और यहाँ पर एक बार आपको दिखा देता हूं इनके आंसर। क्वेश्चन देखिए छह नंबर आपका यहाँ पे क्वेश्चन दिया है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल दो से विभाज्य है, तो कथन आपका सत्य है या फिर आपका असत्य है। तो इसका आंसर देख लीजिए, आपको आंसर ये मिल जाएगा। तो आप आंसर यहां से अच्छे से याद करो। साथ में इसके बाद क्वेश्चन देखिए, इसका आपका अथवा का आंसर आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा। क्या कोई संख्या दो संख्याओं का एचसीएफ अठारह और एलसीएम तीन सौ अस्सी हो सकता है, उसका आपको कारण बताना है। तो देखिए यहाँ पे इसका आंसर आपका हो जाएगा कभी नहीं हो सकता है, क्योंकि दो संख्याओं का एलसीएम उनके देखिए एचसीएफ आपका जो होता है एलसीएम से विभाज्य होता है, तो आपका ऐसा है नहीं, अठारह का भाग जा नहीं रहा है तो आपको आंसर यहाँ पे विभाज्य नहीं है, तो आपको कभी नहीं हो सकता है आंसर करना है। और ये क्वेश्चन आपको अगर समझने में दिक्कत हो रही है तो देख लो, कोई दिक्कत है नहीं, मैं आपको समझा दे रहा हूँ। यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन दिया गया है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों गुणनफल दो से विभाज्य है। देखिए दो क्रमागत मतलब पांच और छह, तो पांच छक्का तीस आया, तो तीस में देखिए आपका दो का विभाज्य है, तो बिल्कुल देखिए विभाज्य हो गया। छह का सात से देखिए क्रमागत की बात कर रहा है, यानी क्रम से होना चाहिए, आठ के बाद आपका नौ होना चाहिए, दस के बाद आपका ग्यारह होना चाहिए, तो छह सत्ते बयालीस, बयालीस में आपका दो का भाग जाएगा, मतलब क्या है कथन आपका सत्य है। और इसके बाद आपको यहाँ पे आंसर करना है। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पे ग्यारहवा आता है, क्वेश्चन आपका यहाँ पे सातवां आता है, ठीक है। तो सातवां क्वेश्चन आपका ये लिखा है, देखिए चलिए क्वेश्चन पहले आप हम जूम कर देते हैं। तो क्वेश्चन आपका यहाँ पे जूम देखिए आपका यहाँ पे ये हो जाएगा, सिंपल तरीके से आपको क्वेश्चन सातवां लिखा है।
अभाज्य गुणनखंड का द्वारा छह बहत्तर और एक सौ बीस का आपको एचसीएफ और एलसीएम निकालना है। यहाँ पे आपका देखिए छह सात और आपका यहाँ पे एक सौ बीस, इनका आपका एलसीएम यहाँ पे आपका ये निकाल दिया गया है। देखिए आपका यहाँ पे एचसीएफ आपका दो और तीन इसमें कॉमन है तीनों में, तो आपका एलसीएम दो तिहाई छह हो जाएगा। एलसीएम होगा आपका दो दून चार, चार दूनी आठ, आठ चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर और बहत्तर पंचे आपका तीन सौ साठ आपका यहाँ पे आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पे एक संख्या एक सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड को आपको व्यक्त करना है, तो इसका आंसर आपको अभाज्य गुणनखंड को व्यक्त करना है तो आपको आंसर ये करना है। एक सौ चालीस का देखिए एक सौ छप्पन ये वाला क्वेश्चन आया हुआ है, तो एक सौ छप्पन को दो दूनी चार, चार तीन बारह, बारह करोड़ तेरह से करें एक सौ छप्पन आएगा और आपको यहाँ पे आंसर ये कर देना है, ठीक है। और अगर आप चाहें तो 140 का आप यहाँ पे ऐसे कर देंगे। देखिए यहाँ पे आपका यहाँ पे गुणनखंड लिख दिया गया है, बल्क आपका यहाँ पे आंसर मिल जाएगा। और क्वेश्चन देखिए आठवां, एक द्विघात बहुपद आपको ज्ञात करना है, शून्यकों की योग और गुणनफल आपका जीरो और पांच है, तो आपको एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए। देखिए सेम क्वेश्चन है, शून्यकों का योग और गुणनफल माइनस तीन और आपका दो है, ठीक है। अगर मैं इनके आंसर की बात करूं तो यहाँ पर देखिए आपके यहाँ पे क्वेश्चन बैंक में आपके क्वेश्चन मिलेंगे, ये आपके सारे क्वेश्चन सेम है, शून्यकों का योग है और गुणनफल क्रमशः है, तो आपको यहाँ पे द्विघात बहुपद निकालना है। ये सभी क्वेश्चन चाहे आपका ये आए या फिर आपका यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन आए, आपका पेपर में ये वाला क्वेश्चन आया हुआ है, छह का सातवें का आंसर है, ठीक है, आठवें का है, ठीक है, तो आठवें का आंसर। और इसके बाद चाहे तो आपका माइनस एक बटे चार और एक बटे चार आए, सबको आपको सेम तरीके से करना है। कैसे करना है देखिए यहाँ पे आप सिंपल देखिए अल्फा प्लस बीटा मतलब होता है आपका माइनस बी बटे ए होता है, तो अगर ऐसे क्वेश्चन आएगा तो आपको यहाँ पे आंसर एक बटे चार कर देना है। और इसमें देखिए ए का मान चार है, बी का मान आपका यहाँ पे माइनस वन है, ठीक है, तो यहाँ से ए का मान चार और बी का मान माइनस वन और सी का मान देखिए क्या होता है अल्फा मल्टीप्लाई बीटा आपका यहाँ पे क्या होता है माइनस वन दिया हुआ है, यानी कि आपका इसे करेंगे तो आपका यहाँ पे सी का मान देखिए यहाँ पे माइनस फोर होगा और ए का मान आपका चार तो पहले आ चुका है, तो यहाँ पे ए का मान आ गया, बी का मान और सी का मान, इसी को आपको रख देना है यहाँ पे। देखिए ए का मान यानी फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, बी का मान माइनस है तो आपका माइनस एक्स होगा और सी का मान माइनस फोर है तो आपका माइनस फोर हो जाएगा। इस प्रकार से आपको सभी आंसर कर लेना है, एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए। ये क्वेश्चन आपका चेंज होगा क्वेश्चन तो आपको यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन रहेगा या फिर आपका ये रहेगा, बाकी आपका सिस्टम सबका आपका सेम सेम होगा। तो यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन आपका आएगा यहाँ पे आपको बन जाना चाहिए और यदि आपने ऐसा किया तो आपको बन जाएगा। चलिए इसके बाद आपका क्वेश्चन देखिए यहाँ पे नौ नंबर आता है, ज्ञात करना है और शून्यकों और गुणांकों के बीच आपको संबंध ज्ञात करना है। X square minus two x minus eight की बात कर रहा है, तो यहाँ पे इसका अगर मैं आंसर की बात करूं,
चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं इसे दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है।
तो लिखित आंसर देखिए आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा क्वेश्चन आठवें का आंसर प्रॉपर आपको यहाँ पे लिख देना है। ये आपका द्विघात समीकरण है, अल्फा और बीटा इसके शून्यक हैं, तो अल्फा प्लस बीटा का मान देखिए माइनस बी बटे ए होगा और सी बटे ए, और लास्ट में हल करेंगे देखिए ए का मान, बी का मान और सी का मान आ चुका है और मान निकालेंगे तो आपका यहाँ पे ये देखिए A x square plus B x plus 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 C में आपको रखेंगे तो आपका यह आ जाएगा, ये आपका जो है एक द्विघात बहुपद होगा, आपको बता देना है, ठीक है। अगर इसकी घात सबसे ज्यादा आपका दो होता है तो द्विघात बहुपद होगा, सिंपल सी बात है। तो आपको यहाँ पे सत्य होगा, आप ये आंसर कर लीजिए। देखिए ये क्वेश्चन आपका नौ का आंसर दिखा रहा हूँ। क्वेश्चन नौ का आंसर आपका ये वाला है। इसके मध्य गुणांक को देखिए बहुपद लिखना है, शून्य का आपके एक्स बराबर चार और एक्स बराबर माइनस दो निकलेंगे, ठीक है। ये आपका बहुपद था। इसके बाद आपको यहाँ पे योग करना है, देखिए जोड़ देंगे दोनों को, चार और दो में जोड़ेंगे तो आपका पे दो आएगा और गुणनफल करेंगे क्या होगा, तो इनका गुणनफल करना पड़ेगा, गुणा करेंगे चार एक्स मल्टीप्लाई आपका माइनस दो, चार दूनी आठ, यानी आपका माइनस वन आएगा। तो देखिए अचर पद बटे एक्स का गुणांक, आपको यहाँ पे ये आंसर करना है। और यदि आपका क्वेश्चन चेंज होता है तो आप देख लीजिए, या फिर आपका चेंज होगा तो x square plus seven x plus ten आपको इस प्रकार से होगा। तो आप इसे भी यहाँ पे इस प्रकार से कर सकते हैं, कोई दिक्कत है नहीं। देखिए आपका सिर्फ आपका यहाँ पे जो आपका लगे क्वेश्चन आपका सेम प्रोसेस में लगेगा। शून्य का योग निकालना है पहले, फिर शून्य को गुणनफल निकालना है। ये देखिए निकल गया दोनों का आंसर। और इसके बाद आपको यहाँ पे ये अचर पद बटे एक्स का गुणांक कर देना है बस। और या फिर क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखिए सारे क्वेश्चन आपका सेम चेंज हो गए, बाकी आपका सिस्टम सब आपका सेम रहेगा। एक बार योग निकालिए और एक बार गुणनफल, बस आपको इतना ही करना है। इसके बाद क्वेश्चन देखिए दसवां, यहाँ पे आपको प्रतिस्थापन विधि से ज्ञात करना है। तो ये क्वेश्चन आपको ज्ञात करने के लिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इसे आप अगर ज्ञात करना चाहते हैं तो इसका आंसर देखिए आपका पहले एक्स प्लस वाई का आपको यहाँ पे इसे आपको पहला समीकरण देना है, मैंने दे दिया यहाँ पे देखिए। इसके बाद आपका two x minus three y को करेंगे तो आपका यहाँ पे दूसरा आपका समीकरण ये दे दूंगा। और इसके बाद वाई का मान समीकरण आपका देखिए, ये आपका जो वाई का मान इसमें निकला है इसको आपका पे समीकरण दो में आपको इसका मान रख दूंगा और आपका भी वाई बराबर फाइव माइनस एक्स आपका समीकरण तीन निकल जाएगा। इसका मान निकालेंगे वाई का इससे, तो देखिए फाइव और वो आपका यहाँ पे आएगा पक्षांतर होगा तो आपको माइनस एक्स हो जाएगा। और आपका मान रखेंगे तो एक्स का मान देखिए उन्नीस बटे पांच होगा और एक्स का मान समीकरण आप, आप यहाँ पे तीन पे रख दीजिए एक्स का मान, तो आपका देखिए उन्नीस बटे पांच आएगा एक्स का मान, और करेंगे तो एक्स बराबर उन्नीस बटे पांच और वाई बराबर छह बटे आपका पांच। यहाँ पे आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। आप यहाँ पे अच्छे से कर लो।
दोस्तों क्या आप भी कक्षा दसवीं व बारहवीं के MP BOARD परीक्षा 2023 के 101% रियल पेपर प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन कर लेना है, जिसमें हिंदी, अंग्रेजी दसवीं के लिए गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत तथा बारहवीं में साइंस ग्रुप, आर्ट्स ग्रुप, यानी कि एक ही कोर्स में सभी सब्जेक्ट के रियल पेपर परीक्षा से पहले ही प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। इसमें आपको 101% असली पेपर संपूर्ण हल के साथ दिया जाएगा, साथ ही में आईएमपी स्टडी मटेरियल भी आपको दिया जाएगा और साथ ही में आपको हमारे द्वारा ऐसे माॅडल पेपर दिए जाएंगे जिसके यदि आप तैयारी करते हो तो आप परीक्षा में 80% से ऊपर आप स्कोर कर सकते हो। ऑफर के कारण आपको यह कोर्स मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में दिया जा रहा है और ये ऑफर केवल 25 फरवरी तक है, बाद में इसकी फीस पाँच सौ रुपये कर दी जाएगी। आप यदि इसका एक कोर्स खरीदते हो तो साथ में आपको दो कोर्स फ्री में दिए जाएंगे। तो ऐप को Download करने की लिंक, पेड बैच को ज्वाइन करने की लिंक और यदि आप समझना चाहते हो कि आपको पेड बैच किस तरह ज-, खरीदना है तो तीनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। फटाफट आप भी जाइए, फटाफट से आप इसे बाय करिए और टॉपर बन जाइए।
और इसके बाद क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, ये क्वेश्चन कंप्लीट होने के बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है पांच वर्ष। देखिए क्वेश्चन क्या लिखा है, पांच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी। पांच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से सात गुनी थी, तो वर्तमान आयु आपको यहाँ पे ज्ञात करना है। कैसे करेंगे देखिए, तो यहाँ पे आपको इसका आंसर देखिए, यहाँ पे आपको ये कर लेना है। माना कि जैकब की वर्तमान आयु एक्स है और उसके पुत्र की वर्तमान आयु वाई है, तो प्रश्नानुसार कर दीजिएगा। देखिए लिखा है ना यहाँ पे कि आपका यहाँ पे उसके पुत्र की आयु की तीन गुनी हो जाती है, पांच वर्ष बाद की बात कर रहा है। देखिए तो प्लस पांच वर्ष कर देंगे दोनों में और इसका आपका तीन गुना ये हुआ। अब इसे हल करेंगे, एक्स माइनस थ्री वाई आपका दस आएगा और एक्स बराबर माइनस फाइव आपका ये देखिए दूसरा होगा। समीकरण दो में आपको यहाँ पे इसका प्रतिस्थापित कर देंगे और जैसे ही प्रतिस्थापित करेंगे आपका यहाँ पे समीकरण दो कर दीजिए और इसे प्रतिस्थापित करेंगे तो आपका पे निकल कर आ जाएगा। देखिए आपको दस वर्ष इसका और इसका आपका होगा सत्तर में आपको तीस घटाना है, आपको चालीस वर्ष, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पे उसकी वर्तमान आयु की बात कर रहा है, तो आपको यहाँ पे देखिए यहाँ पे उसका वर्तमान आयु पिता की आपका यहाँ पे जैकब की आयु आपका यहाँ पे ये आपके चालीस वर्ष हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन देखिए ग्यारहवा लिखा है, एक द्विघात समीकरण two x square minus three x plus आपका फाइव का मूलों की प्रकृति ज्ञात करना है और आपका पे ये वाला क्वेश्चन आपका दिया गया है, ठीक है। देखिए ऐसे क्वेश्चन करना बहुत आपका सिंपल है। मूलों की प्रकृति मतलब क्या होता है, आपको B square minus four A C में आपका मान रख देना है, आपका यहाँ पे आंसर निकल जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन हुआ और क्वेश्चन में अगर आप समझेंगे यहाँ पे देखिए तो ए का मान आपको इसमें देखिए क्या होगा, दो हो जाएगा, हो जाएगा नहीं होगा, एक्स स्क्वायर की मान की बात कर रहा है तो आपका एक्स का मान क्या होगा, माइनस तीन हो जाएगा, बी का मान और सी का मान आपका पांच होगा। अब B square minus four A C मान रख दीजिए, बी का मान आपका माइनस तीन है, तीन का आपका यहाँ पे नौ होगा और चार दूनी आठ, आठ पंचे चालीस, तो देखिए आपका माइनस इकतीस यानी वास्तविक मूलों का अस्तित्व नहीं होगा। आपको यहाँ पे मूलों की प्रकृति आपको बता देना है, ये आपका यहाँ पे आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आपका इसमें दिया गया है द्विघात समीकरण, आपको इसका देखिए दो बराबर मूल है तो के का मान आपको ज्ञात करना है। ये भी क्वेश्चन बहुत सिंपल है, कैसे आप कर सकते हैं देखिए, तो इसका आपको देखिए क्वेश्चन पूरा प्रॉपर आंसर आपको यही मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख लो ये पूरा आंसर है, यहाँ से लेकर आपको यहाँ पे अच्छे से पढ़ लेना है और पढ़कर जाना है। इसके बाद क्वेश्चन आपका जो आता है देखिए सेम क्वेश्चन आपका चाहे ये वाला हो चाहे आपका ये वाला हो, मान आपको के का निकालना है तो आपको सेम प्रोसेस होगा, आप कर लीजिएगा। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए बारहवां आपका समांतर श्रेणी इक्कीस अठारह पंद्रह में कौन सा पद आपका इक्यासी है, ये आपका क्वेश्चन डायरेक्टली आपको पूछा ही जाएगा। तो यहाँ पे आप अथवा पर अथवा सहित इसको हर बच्चा याद करेगा क्योंकि ये क्वेश्चन रियल पेपर में आपको डायरेक्टली देखने को मिलेगा, हर सेट के क्वेश्चन पेपर में आपका ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो देखिए ये रहा वो क्वेश्चन, और क्वेश्चन के अगर मैं आंसर की बात करूं तो आपका इसका आंसर देखिए यहाँ पे आपका ये वाला क्वेश्चन है, सूत्र रख दीजिएगा A one A plus N N minus one D, और आप इसे हल करेंगे आगे तो आपका पैंतीसवां पद आपका यहाँ पे इक्यासी हो जाएगा। और इसके साथ देखिए क्वेश्चन अगर आपका यहाँ पे चेंज होगा क्वेश्चन, बच्चे बोलते हैं सर आपका डायरेक्टली क्वेश्चन पेपर में नहीं आया है, तो ऐसा इस बार बिल्कुल नहीं होगा। यहाँ पे हमारे पास रियल पेपर है, उसके लिए आपको यहाँ पे Jeet Classes India आपको क्या चैनल सर्च करना है, आपको टेलीग्राम में जाना है और वहाँ पे आपको सर्च करना है जीत क्लासेज, ठीक है। और Jeet Classes India सर्च करेंगे तो इक्कीस हजार का आपका एक टेलीग्राम चैनल मिलेगा, उसमें आपके बाईस तीस हजार सब्सक्राइबर हैं, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। पेपर से पहले आपके सुबह सुबह रियल पेपर आपको वहाँ पे फ्री में मिल जाएँगे। और यदि आप पहले चाहते हैं तो यहाँ पे अभी आपको पैसे देकर ज्वाइन करने पड़े, क्योंकि देखिए हमें पेपर के लिए खुद पैसे पे करने पड़ते हैं, इसलिए आपको यहाँ पे कुछ पैसा को देना है जिससे हम वहाँ पे देकर पे करके आपको पेपर दे सके। बाकी आपको रियल सुबह आपको यहाँ पे सात बजे आपको रियल पेपर उपलब्ध हो जाता है। एक घंटा आपके पास पढ़ने का फ्री में मौका रहता है और पढ़ लीजिएगा सारा। आपको यहाँ पे इस पेपर का मटेरियल मैं आपको दे दूँगा। ऐसा नहीं है कि इस पेपर में आपके रियल क्वेश्चन पेपर के आपके क्वेश्चन इसमें है, बस आपको लेकिन थोड़ा सा आपको यहाँ पे अथवा सहित पढ़ना पड़ेगा और आपको डायरेक्टली आपको जो पढ़ना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा। फटाफट जाके ज्वाइन कर लेना। और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्वेश्चन अगर आपका चेंज होगा तो यहाँ पे आपका ये वाला क्वेश्चन चेंज होगा। देखिए अठहत्तरवां पद पूछ देगा भाई साहब तीन आठ तेरह अठारह में कौन सा पद अठहत्तरवा है, सेम प्रोसेस लगाइए, आंसर आपका देखिए सोलह पद यहाँ पे आंसर आ जाएगा, आप इसे कर लेना। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपका अथवा में आया हुआ है दस और दो सौ पचास के बीच चार के कितने गुणज है, तो यहाँ पे क्वेश्चन आपका चेंज होगा तो आपको इसी प्रकार चेंज होगा। तो यहाँ पे देखिए आपको आंसर यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन आपको ये मिल जाएगा। देखिए दस और दो सौ पचास के बीच कितने आपके चार से आपके आभाज यहाँ पे गुणनखंड है, तो आपको आंसर यहाँ पे ये आपको पूरा करना पड़ेगा, अच्छे से पढ़ लेना। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपको यहाँ पे यदि आपका क्वेश्चन अगर और आपका यहाँ पे चेंज हो सकता है तो यहाँ पे आपका लिखा है दो अंकों वाली कितनी संख्या है, तीन से विभाज्य है, तो ये क्वेश्चन भी आप यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये आपका आईएमपी आपको बता दे रहा हूं कि आपको इसे पढ़कर जाना है। साथ में आपको क्वेश्चन यहाँ पे आपका देखिए यहाँ पे मिलता है क्वेश्चन नंबर तेरहवा, त्रिभुज एबीसी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसका कोण सी है, तो आपको ए बी स्क्वायर प्लस आपका टू ए सी स्क्वायर आपको सिद्ध करना है। कैसे करेंगे ये क्वेश्चन आपका बहुत सिंपल है। आपका ये यहाँ पे दिया है त्रिभुज एबीसी एक समबाहु त्रिभुज है और इसमें एसी बराबर का बीसी है, ये चित्र बनाइए और देखिए सी आपका यहाँ पे क्या है नाइनटी डिग्री है, बिल्कुल है, देखिए समकोण है। सिद्ध करना है A B square plus two A C square. देखिए तो ए सी और ए बी दोनों आपके बराबर होंगे तो ए बी स्क्वायर बराबर क्या होगा, यह आपका सूत्र बनेगा पाइथागोरस से। देखिए ए बी का स्क्वायर ए सी का स्क्वायर प्लस आपका बी सी का स्क्वायर, तो ए सी और बी सी ये वाला भुजा और ये वाला भुजा बराबर है तो दोनों बराबर होंगे, मतलब क्या होगा देखिए एसी के जगह में हम यहाँ पे बीसी के जगह में जब बीसी और एसी बराबर हैं तो एक के जगह में देखिए हम यहाँ पे आपका यहाँ पे बीसी जगह में एसी रख सकते हैं, रख दिया हमने, तो देखिए ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर आपका यहाँ पे सिद्ध हो गया। यही आपको आंसर करना था। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका अथवा वाला, यहाँ पे एक समबाहु त्रिभुज है, एसी बराबर बीसी आपका सिद्ध कीजिए, एबीसी एक समकोण त्रिभुज है, आपको ये आंसर करना है। तो आंसर कैसे करेंगे, इसका आंसर देखिए आपको यहाँ पे सिंपल सा आपका यहाँ पे सेम प्रोसेस होगा। एबीसी आपको यहाँ पे चित्र बनाइए और चित्र बनाने के बाद आप यहाँ पे एबी स्क्वायर यहाँ पे देख लीजिए A B square AC Pythagoras में लगा दिए गया इसमें। अब इसमें देखिए एसी बराबर बीसी आपका यहाँ पे ऑलरेडी है, एसी बराबर आपका बीसी बराबर है, तो पाइथागोरस में लग दीजिए आपका यहाँ पे हाइपोटेनस लंब का स्क्वायर प्लस आपका आपका यहाँ पे यानी चौड़ाई का स्क्वायर, ठीक है, इसका स्क्वायर आपका यहाँ पे इसके बराबर होगा। आंसर का सिद्ध हुआ एबीसी आपका एक संपूर्ण त्रिभुज है, बस आपको इतना ही करना है, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन अगर मैं बात करूं तो क्वेश्चन आपका आता है चौदहवां नंबर, एक्स और वाई का इससे संबंध ज्ञात कीजिए जब आपका तीन छह और माइनस थ्री और फोर से समदूरस्थ हो। तो अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो आपका आंसर देखिए यहाँ पे आपको अच्छे से पढ़ लेना है, आपके पास आज का मौका है, एक एक क्वेश्चन रट लेना, एक एक क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है। देखिए आपका ये क्वेश्चन मिलेगा, सेम क्वेश्चन आपका दिया गया है यहाँ पे, देखिए आप अंक मिला लीजिए ये और इसे आपको अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। तो रट लीजिए इस क्वेश्चन को और इसके बाद आपका इसके अथवा क्वेश्चन आता है आपका ये वाला, तो देखिए ये क्वेश्चन है और इसके अगर मैं आंसर की बात करूं पांच छह और एक दो को जोड़ने वाले बाई अक्ष पर अनुपात प्रतिच्छेद बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करना है। तो इसे आपको कैसे करना है, आपको ये देखिए क्वेश्चन आपका सेम क्वेश्चन है, यहाँ पे इसका आंसर प्रॉपर आपको मिल जाएगा। तो आप आंसर यहाँ तक कर लेना, प्रतिच्छेद बिंदु जीरो और माइनस थर्टीन बटे आपका तीन, ये आपका आंसर आ जाएगा। और अगर आप इसका लिखित आंसर चाहते हैं तो आपको उसका भी आंसर मिल जाएगा, टेंशन मत लीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन देखिए आपका पंद्रहवा, साइन सिक्सटी और कॉस थर्टी, साइन थर्टी आप कॉस आपको मान ज्ञात करना है, ठीक है। या फिर आपका एबीसी त्रिभुज के तीनों अंतःकोण है तो दिखाइए आपको साइन बी प्लस सी बटे दो बराबर कॉस ए बाई आपका टू होता है। तो अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो इसका भी आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे आपको क्वेश्चन ये रहा, बहुत सिंपल है। देखिए साइन सिक्सटी का मान आपको होता है under root three by two होता है और कॉस थर्टी का मल्टीप्लाई है, यानी आपका यहाँ पे मल्टीप्लाई है under root three by two होगा, प्लस आपका लगेगा साइन थर्टी का मान एक बटा दो, कॉस सिक्सटी का मान एक बटा दो करेंगे। देखिए यहाँ पे तीन का तीन से गुणा होगा आपका तीन होगा, दो दूनी आपका यहाँ पे चार हो जाएगा, एक एक कम एक और दो दूनी चार, ठीक है। तो चार बटे चार यानी आपका एक आंसर निकल कर आएगा। क्वेश्चन अगर आपका पेपर में चेंज होगा तो tan forty five cos thirty या फिर आपका साइन सिक्सटी होगा। यहाँ पे आप क्वेश्चन आपका ये भी कर सकते हैं, इसी का आपका मान रखा गया है, सभी के बस हो गया आंसर निकाल दिया गया है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे आंसर इन्हें अच्छे से रट लेना है, क्वेश्चन ये क्वेश्चन और आपका यहाँ पे ये क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। और इसके बाद आठवां क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपका ये पहला क्वेश्चन आपका जो है आपका ये वाला आया हुआ है। देखिए आपका ये क्वेश्चन है तो आप ये क्वेश्चन देख लीजिए, यही क्वेश्चन आपके पेपर में डायरेक्टली आपका पूछा गया है। तो आपका ये क्वेश्चन था, देखिए आप इसे पढ़ लेना, ये क्वेश्चन आपके डायरेक्टली पेपर में आएंगे। और साथ में क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आपका यहाँ पे सिद्ध करना है, तो सिद्ध वाले क्वेश्चन आपका यहाँ पे एक ये हो गया। इससे क्वेश्चन आपका बाहर पेपर जाएगा ही नहीं, हम गारंटी लेते हैं। आपको मात्र कितने क्वेश्चन पढ़ना है, यहाँ पे आपको जैसे आपका ये क्वेश्चन हुआ तो आप इसे पढ़ लीजिएगा, आपने ऑलरेडी पढ़ लिया होगा, कोई आपका कठिन क्वेश्चन है नहीं। या फिर आप इसे क्वेश्चन देख लो, इनका बस आपको मान रखना है। तो त्रिकोणमिति में यदि आप यहाँ पे कॉट फिफ्टी एट्टी फाइव का मान, सिक्सटी का मान, अगर आप फोर्टी एट का मान, फोर्टी टू का मान आप याद रखते हैं तो डायरेक्टली आपके हर एक क्वेश्चन आपके यहाँ पे सॉल्व हो जाएंगे। यहाँ पे कोई आपका टफ पेपर बिल्कुल है नहीं आपका इस चैप्टर में, हर एक क्वेश्चन आपका पे बहुत ही सिंपल और सरल है। और इसके बाद अगर मैं आंसर की बात करूं, क्वेश्चन आपका आता है सोलहवां नंबर, त्रिज्या, अब देखिए छह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले आपको एक वृत्त का त्रिज्यखंड क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसका कोण आपका साठ डिग्री है। अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो ये देखिए इस क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा। आप यहाँ पे त्रिज्यखंड का आपको क्षेत्रफल बताना है, थीटा गुणे तीन साठ पाई आर स्क्वायर, इसका आर का मान सिक्स हो जाएगा और थीटा का मान आपका यहाँ पे साठ डिग्री है। देखिए ये आपका रेडियस है और ये थीटा, इसका मान रख दीजिए, काट दीजिए, एक सौ बत्तीस बटे आपका सात यहाँ पे आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आता है, कार के प्रत्येक पहिए का व्यास आपका अस्सी सेंटीमीटर है, तो कार छह छह किलोमीटर प्रति घंटे से चाल से चल रही है, तो दस मिनट में प्रत्येक पहिए के कितने चक्कर लगाता है। अगर आप ये क्वेश्चन करना चाहते हैं तो आपको क्वेश्चन का देखिए आंसर आपको ये मिल जाएगा। आपको अच्छे से क्वेश्चन करना है। देखिए ये वाला क्वेश्चन आपका सेम हो गया, तो आप आंसर यहाँ पे अच्छे से कर लीजिए। यहाँ पे पहिए प्रत्येक दस मिनट में तैतालीस सौ पचहत्तर चक्कर लगाएगा, आपको आंसर निकल के आ गया। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए सत्रहवां, भूमि के एक बिंदु से मीनार पाद में 30 मीटर की दूरी पर है, तो शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है, तो मीनार की आपका ऊंचाई ज्ञात करना है। ये क्वेश्चन आपका आंसर आपको ये मिल जाएगा। देख लीजिए पूरा आंसर प्रॉपर आपको यहाँ पे लिख कर दिया जा रहा है। क्वेश्चन सत्रह का आंसर आपको ये मिल जाएगा। क्वेश्चन सत्रह का आंसर पूरा कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको आंसर दस अंडर रूट आपका यहाँ पे थ्री आपका यहाँ पे आंसर आ जाता है। आप यहाँ पे अच्छे से करना। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आता है इसके अथवे का। तो अगर मैं इसके अथवे का आंसर की बात करूं तो आपका यहाँ पे अथवे का आंसर देखिए आपको यहाँ पे आएगा, ये क्वेश्चन है। और इसका अगर मैं आपका आंसर की बात करूं तो इसका आंसर आपका यहाँ पे अथवे का आंसर प्रॉपर आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन अथवा और आपका चित्र बनेगा और इसके बाद पूरा लिखने के बाद आपको आंसर 10 मीटर आपका इसका क्या हो जाएगा, आपका इसकी ऊंचाई हो जाएगी। ठीक है, तो आपको 10 मीटर यहाँ पे आपको ऊंचाई लिख देना है। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आपका इसे करने के बाद क्वेश्चन आपका अठारहवां आता है। ये क्वेश्चन अठारहवां क्वेश्चन 45 और 60 डिग्री आपका इस मीनार की ऊंचाई है। तो क्वेश्चन आपका 18 से आंसर आपको एक नेक्स्ट वीडियो पर आपको दूंगा, हर एक क्वेश्चन का आपको आंसर दे दिया जाएगा। जय हिंद, जय भारत।